अस्सलाम वालेकुम to everyone students, welcome to Shah Group Educational Channel. This is Sir Atiq Ahmed, your computer course instructor. तो स्टूडेंट्स, मेरी आपसे बात CLASS 9 COMPUTER पे चल रही है और CLASS 9 COMPUTER में लास्ट लेक्चर में हमने अपना CHAPTER नंबर 3 OFFICE AUTOMATION को स्टार्ट करा था। इसी चैप्टर को हम कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। और इस चैप्टर में आज की क्लास का हम ओवरव्यू ले लेते हैं कि कौन सा टॉपिक हम आज की क्लास में कवर करने वाले हैं। तो बच्चों, अगर हम ओवरव्यू लें तो हमारे पास जो टॉपिक है, जो कि बहुत ही मेन टॉपिक है पूरे CHAPTER नंबर 3 का, वो हमारे पास है page layout tab. Page layout tab students वो टैब होता है जिसमें आपके पास मुख्तलिफ ग्रुप्स मौजूद होते हैं। जैसे आपके पास थीम्स ग्रुप है, आपके पास पेज सेटअप ग्रुप है, आपके पास पेज बैकग्राउंड ग्रुप है, अरेंज ग्रुप है और पैराग्राफ ग्रुप है। तो स्टूडेंट्स, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। इससे लाजमी जो है वो आप बहुत कुछ सीख सकते हैं अपने एमएस वर्ड में। और ना सिर्फ हम आपको सिर्फ पढ़ाएँगे बल्कि आपको थोड़ा सा प्रैक्टिकल वर्क भी करके दिखाएँगे कि एमएस वर्ड में कौन सा टैब जो है वो कहाँ मौजूद होता है, ठीक है। फिर इसी टॉपिक से रिलेटेड हम कुछ एमसीक्यूज करेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को, और इसके अलावा हम शॉर्ट क्वेश्चन आंसर और लॉन्ग क्वेश्चन आंसर करेंगे टॉपिक खत्म होने के बाद, सही है। तो सबसे पहले हम अपना टॉपिक शुरू करते हैं, page layout tab. तो अगर हम page layout tab की बात करें कि page layout tab होता क्या है, तो आइए जरा देखें। The page layout tab allow user to control the look and feel of his or her document. Students, page layout tab वो टैब होता है जिसमें आप अपने डॉक्यूमेंट का इंटरफेस, आप अपने डॉक्यूमेंट का अपीयरेंस को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं क्या क्या कर सकते हैं, user can set margins, apply themes, control page, orientation, size, section and line break, display line number, set paragraph, indentation and lines. ये सारी चीजें आप परफॉर्म कर सकते हैं with the help of page layout tab. अब मार्जिन क्या होता है, थीम्स क्या होते हैं, ओरिएंटेशन क्या होता है, ये मैं आपको वन बाय वन बताऊँगा आने वाली स्लाइड्स में। अगर हम एक और बात, एक और पॉइंट देखें तो उसमें लिखा हुआ था page layout tab has five groups, has five groups related commands namely. Page layout tab के आपके पास 5 ग्रुप्स हैं। फर्स्ट आपके पास है थीम्स, सेकंड आपके पास है पेज सेटअप ग्रुप, थर्ड आपके पास है पेज बैकग्राउंड ग्रुप, फोर्थ आपके पास है पैराग्राफ ग्रुप और नंबर 5 आपके पास है अरेंज ग्रुप। तो ये सारे ही page layout tab के ग्रुप्स हैं। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स आइए हम बात करते हैं थीम्स पे।
जब भी हम थीम्स की बात करें तो थीम्स में आपके पास तीन चीजें आती हैं कॉमनली। एक आता है आपके पास कलर, एक आता है आपके पास फॉन्ट्स और एक आता है आपके पास इफेक्ट्स। तो ये तीनों चीजें आपके पास मौजूद होती हैं थीम्स ग्रुप में। और थीम्स ग्रुप का बेसिक पर्पस क्या होता है, आइए देखें। A theme is a predefined set of formatting colors, settings that change the overall design and look of the entire document. अगर आपको अपने एंटायर यानी पूरे कंप्लीट डॉक्यूमेंट का लुक चेंज करना है, उनका ओवरऑल डिजाइन चेंज करना है, तो आप क्या करोगे, थीम चेंज करोगे। थीम में बेसिकली होता है क्या है, predefined set of formatting colours and settings होती हैं। प्री डिफाइंड का मतलब ऑलरेडी जो है वो बहुत सारी थीम्स होती हैं और हर थीम का कलर, फॉर्मेट, साइज, ये सारी चीजें जो है वो सेट हुई भी होती है प्री डिफाइंड पहले से। Applying themes to our work gives it a professional look. There are different themes available relevant to the type of document being composed. तो यहाँ पे आपको ये कह रहे हैं कि थीम्स ग्रुप में अब ऑलरेडी जो है वो क्या होता है, अगर आप थीम्स को अप्लाई करते हैं अपने डॉक्यूमेंट में तो वो एक प्रोफेशनल लुक देता है। देखिए डॉक्यूमेंट क्रिएट करना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन अगर डॉक्यूमेंट एक प्रोफेशनल लुक हो, उसमें प्रोफेशनली चीजें उसमें सेट हो, फॉन्ट साइज, फॉन्ट कलर वगैरह, तो उसका जो है वो लुक अलग ही नजर आता है। सही है, हमारे पास डिफरेंट थीम्स मौजूद होती हैं, सही है, अवेलेबल होती हैं, जिनको हम कोई भी एक को सेलेक्ट करके अपना डॉक्यूमेंट जो है वो प्रोफेशनल लुक कर सकते हैं उसको। अच्छा, थीम्स ग्रुप में मैंने आपको बता दिया तीन चीजें होती हैं, कलर, फॉन्ट, इफेक्ट्स। ठीक है, इसके बाद नंबर टू पे जो आपके पास है वो है page setup group. Page setup group किसी भी डॉक्यूमेंट की ओरिएंटेशन, मार्जिन और साइज के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अलाइनमेंट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखें, page setup settings help us set the page layout properties such as margin, orientation and size. अब देखिए पेज सेटअप ग्रुप में ना मार्जिन, ओरिएंटेशन, साइज, ये तीन तो बहुत ही बेसिक इसके कंपोनेंट्स हैं, बेसिक एलिमेंट्स हैं। अब आप खुद सोचें, अगर आप कॉपी पे कोई वर्किंग कर रहे हैं, अगर उसमें मार्जिन लाइन ड्रॉ नहीं करते तो आपका जो वर्क है वो कभी भी प्रोफेशनल लुक नहीं देगा। सही है, और उस वो काम इतना ज्यादा प्रॉपर नजर भी नहीं आएगा, उसका इंटरफेस भी अच्छा नहीं लगेगा। तो ये सारी चीजें जो है वो पेज सेटअप ग्रुप में होती हैं। अभी क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ। The settings in this section are often applied throughout the document. Applying themes to our work gives it a professional look. There are different themes available relevant. ठीक है, अच्छा स्टूडेंट्स, ये वाली जो बात है थीम्स की, ये बात तो हम ऑलरेडी जो है वो पढ़ चुके हैं, ये बात हम ऑलरेडी जो है स्टूडेंट्स वो पढ़ चुके हैं। तो हम पेज सेटअप ग्रुप में देखते हैं कि हमारे पास जो है वो मार्जिन, ओरिएंटेशन वगैरह क्या चीज होती है। ये देखें, ये हमारे पास काम की चीज है जिसको हमें समझना चाहिए।
पेज सेटअप ग्रुप में जो सबसे पहला आपके पास है ना, वो आपके पास है मार्जिन। मार्जिन किस चीज को कहते हैं देखें, A margin is the area or space between the main content of a page and the page edges. Basically margin किसे किया, कहा जाता है? जो आपका मेन कंटेंट होता है ना, उस एरिया को और उस स्पेस को, उस चीज को बेसिकली हम कहते हैं margin. This button is used to change the margin of the entire document और सेलेक्टेड सेक्शन। आप पूरे कंप्लीट डॉक्यूमेंट का भी चेंज कर सकते हैं मार्जिन, या सिलेक्टेड सेक्शन का भी कर सकते हैं। इसी तरह ओरिएंटेशन क्या है? ओरिएंटेशन में दो चीजें होती हैं, सही है, पेज ओरिएंटेशन और print orientation is the placement of content on a page. This button set the contents of the page और सेक्शन इन पोर्ट्रेट यानी वर्टिकल और लैंडस्केप। देखें ओरिएंटेशन में आपने दो चीजें याद रखनी है बच्चों। ओरिएंटेशन में दो चीजें होती हैं, एक होता है वर्टिकल जिसे आप पोर्ट्रेट कहते हो, और एक होता है लैंडस्केप जिसे हॉरिजॉन्टल कहते हो। जैसे मोबाइल में भी हमारे पास दो तरह की ओरिएंटेशन होती है, जो हम नॉर्मली यूज कर रहे होते हैं वो होता है पोर्ट्रेट, लेकिन अगर हम कोई पिक्चर और मूवी वगैरह के लिए करते हैं तो सर हम बेसिकली लैंडस्केप करते हैं जिसमें हॉरिजॉन्टल हो जाता है, सही है। इसी तरह थर्ड जो पेज सेटअप ग्रुप में वो आपके पास है size. The size button is used to choose the size of the paper for current section. अच्छा, साइज की बात आ रही है, इसमें कौन से साइज की बात आ रही है? मिसाल के तौर पर आपने किसी डॉक्यूमेंट का प्रिंट आउट निकालना है या पेज को कोई सेट करना है तो मुख्तलिफ साइज होते हैं, जैसे ए थ्री होता है, ए फोर होता है, लेटर साइज होता है, लीगल साइज होता है, तो ये डिफरेंट साइज होते हैं। तो अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट जो है वो हम साइज जो है वो सेट करते हैं। इसी तरह कॉलम्स हमारे पास होते हैं। कॉलम्स का काम क्या होता है? एक पैराग्राफ को स्प्लिट करना दो या दो से ज्यादा वर्टिकल कॉलम्स में। तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है, this button is used to split the text into two और मोर वर्टिकल कॉलम्स। इसी तरह breaks, breaks button is used to insert page, section और कॉलम एक्सेट्रा। तो बेसिकली क्या होता है, आपका डिफरेंट जो सेक्शंस होते हैं उनको ब्रेक बटन क्या करता है, उन सेक्शंस को डिवाइड कर देता है, सही है। Line number is just like a serial number, सही है। आपने कुछ पॉइंट्स लिखे और आप चाह रहे हैं कि आपके पास लाइन नंबर आ जाए, तो उसके लिए हम लाइन नंबर का बटन यूज करते हैं। This button is used to add line number on the left side of each line of the document, ठीक है। इसी तरह हाइफनेशन, हाइफनेशन क्या होता है? This button is used to specify hyphenation in a document should be applied. देखिए अगर आप कोई लाइन लिख रहे हैं लेकिन वो एक लाइन में कंप्लीट नहीं आ रही, तो अगर आप उसको हाइफनेशन कर देंगे तो वो डैश लगा के नेक्स्ट लाइन में हो जाएगा। तो ये बेसिकली आपके पास था पेज सेटअप ग्रुप। इसके बाद बच्चों आपके पास है पेज बैकग्राउंड ग्रुप। अच्छा, बैकग्राउंड ग्रुप नाम से ही पता लग रहा है सर बैकग्राउंड में चीजें चेंज होंगी। पेज बैकग्राउंड ग्रुप में तीन चीजें होती हैं आपके पास। एक होता है बच्चों वाटरमार्क, एक होता है पेज कलर, एक होता है पेज बॉर्डर।
जैसे आप यहाँ देख रहे हैं कि हमने अपनी पावर पॉइंट के स्लाइड में बैकग्राउंड पे वाटरमार्क लगाया हुआ है Shah Group Educational Channel का। तो सर बेसिकली ये आपका एक वाटरमार्क है। और एक और बात याद रखिएगा, वाटरमार्क टेक्स्ट भी हो सकता है, वाटरमार्क लोगो भी हो सकता है, इमेज भी हो सकता है, ठीक है। तो दोनों चीजें वाटरमार्क में काउंट की जाती हैं। तो अगर हम इसको पढ़ें तो, तो यही लिखा हुआ है, these settings are used mostly for special documents such as certificates, invitation, brochures, essay, etc. It consists of three buttons, namely watermark, page color, page border. तो यहाँ पे यही बात लिखी हुई है। इसके बाद अगर हम बात करें पैराग्राफ ग्रुप की, तो देखिए पैराग्राफ ग्रुप में आपके पास क्या होता है, मैं आपको समझा देता हूं। दो चीजें होती हैं, एक होता है इंडेंट और एक होता है स्पेसिंग। इंडेंट में बेसिकली क्या होता है आपके पास, indent left is used to define amount of blank space in centimeters used to separate a paragraph from left margin. अगर आपने लेफ्ट साइड से पैराग्राफ पे मार्जिन देनी है तो आपको इंडेंट लेफ्ट करना है, और अगर राइट साइड पे देनी है तो आपने इंडेंट राइट करना है, सही है। और इसी तरह स्पेस कहाँ यूज होता है, देखें space before is used to indicate how much space in points is added before the selected paragraph. तो ये पॉइंट्स में काम करता है, वो सेंटीमीटर में काम करता है, सही है। एक होता है स्पेस बिफोर पैराग्राफ से पहले, एक होता है स्पेस आफ्टर पैराग्राफ के बाद, सही है। तो ये चीज होती है। तो यहाँ पे यही लिखा हुआ है, the paragraph group is where we can modify all the settings of the paragraphs that appear in our document. This allow us to set up few basic paragraph style and also adjust the indent and space. इसी तरह एक आपके पास होता है जो लास्ट ग्रुप है PAGE LAYOUT TAB में, वो आपके पास है अरेंज ग्रुप। अरेंज ग्रुप क्या होता है, आइए जरा देखें। This button in arrange group helps the user to quickly arrange graphical and other elements of the documents in relation to the main textual content. Arrange group basically वहां यूज किया जाता है जहां आपके पास ग्राफिकल ऑब्जेक्ट्स मौजूद होते हैं, सही है। वहां पे अरेंज ग्रुप का इस्तेमाल किया जाता है। उसको आप अपनी मर्जी से पोजीशन कर सकते हैं, रैप टेक्स्ट कर सकते हैं, ब्रिंग फॉरवर्ड, सेंड बैकवर्ड कर सकते हैं, अलाइनमेंट सेट कर सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं, ग्रुप अपनी मर्जी से सारे काम जो है वो आप परफॉर्म कर सकते हैं, सही है। तो ये सारी चीजें, पोजीशन मैंने अभी आपको बता दिया, wrap text, bring forward, send, ये सारी चीजें स्टूडेंट्स अब मैं आपको प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन के तौर पे समझाने वाला हूँ। आइए चलते हैं हम अपनी एमएस वर्ड की विंडो पे। तो स्टूडेंट्स हम अपनी एमएस वर्ड की विंडो पे आ चुके हैं। जैसे मैंने एमएस वर्ड ओपन करा तो आप देख सकते हैं आपके पास जो मेन्यू बार है टॉप पर, ये आपको एक फाइल नजर आ रहा है, home, insert, design, page layout, reference, mailing, review and view.
लेकिन सर हमारा जो टॉपिक था ना वो था PAGE LAYOUT। अब जैसे मैं PAGE LAYOUT पे क्लिक करता हूँ स्टूडेंट्स, तो आप देख सकते हैं कि आपके पास देखिए आपके मुख्तलिफ ग्रुप्स आ रहे हैं। एक आ रहा है पेज सेटअप, एक आ रहा है पैराग्राफ और एक आ रहा है अरेंज। लेकिन आप बोलेंगे सर हमने तो फाइव ग्रुप्स के बारे में पढ़ा है, थीम्स और पेज बैकग्राउंड ग्रुप का कहाँ है? तो बेटा देखो एक बात याद रखना स्टूडेंट्स कि बुक में जो हमारे पास कंटेंट लिखा हुआ है वो एमएस ऑफिस 2010 वर्जन के अकॉर्डिंग लिखा हुआ है, और मेरे पास जो अभी है वो 2013 है। हो सकता है आपके पास कोई और अपडेटेड वर्जन हो, तो चीजें यहीं पे होंगी। तो वर्जन्स में होता क्या है, कुछ चीजें आगे पीछे होती हैं, सही है। मिसाल के तौर पे आपके पास जो है वो PAGE LAYOUT TAB में यहाँ पे आए पेज सेटअप, पैराग्राफ, अरेंज, ये तीन चीजें आ रही हैं, सही है। और लेकिन अभी हमारे पास पेज बैकग्राउंड नहीं आ रहा, तो वो कहाँ पे आएगा, डिजाइन में आएगा हमारे पास। जैसे मैं डिजाइन पे गया तो थीम्स भी मेरे पास आ गया डिजाइन में, सही है। और थीम्स में देखो हमने ये देखा था कलर्स होता है, फॉन्ट्स होते हैं, इफेक्ट्स होते हैं, और ये पेज बैकग्राउंड जिसमें वाटर मार्क है आपके पास, ठीक है, पेज कलर है, पेज बॉर्डर, ये सारी चीजें आपके पास मौजूद हैं, सही है। अब मिसाल के तौर पे अगर हम इसको थोड़ा बहुत अप्लाई भी करके देख लेते हैं कि जैसे पेज कलर को करना है, आप पेज कलर पे आएंगे और अपनी मर्जी का कोई भी कलर सेट कर देंगे। इसी तरह पेज बॉर्डर पे आए तो अपनी मर्जी का कोई भी बॉर्डर सेलेक्ट कर लें आप, और यहाँ से चाहे तो उसकी विड्थ को एक्सटेंड कर लें, तो ये आपकी मर्जी है, तो ये बॉर्डर आ जाएगा, सही है। वाटर मार्क लगाना चाहते हैं किसी भी डॉक्यूमेंट में, कुछ वाटर मार्क आपके पास ऑलरेडी मौजूद होते हैं, कुछ वाटर मार्क को आप वो अपनी मर्जी का ही बना सकते हो। जैसे कस्टम वाटर मार्क में अगर आप आए तो आपकी स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा कस्टम वाटर मार्क में देखें, एक तो पिक्चर वाटर मार्क होता है, सही है, जैसा कि मैंने आपको बताया वाटर मार्क के डिफरेंट स्टाइल्स होते हैं, आप टेक्स्ट और इमेजेस दोनों के तौर पे यूज करते हैं। एक टेक्स्ट होता है, मिसाल के तौर पे आप इधर टेक्स्ट यूज कर लें, जैसे मैं इधर कोई भी टेक्स्ट लिख देता हूँ, जस्ट लाइक सर अतीक अहमद, सही है, सर अतीक अहमद। अब उसमें आपके पास फॉन्ट आप कोई भी सेलेक्ट कर लें अपनी मर्जी का, सही है। इसी तरह साइज भी आप अपनी मर्जी का सेलेक्ट कर सकते हैं, इवन कलर भी आप अपनी मर्जी का सेलेक्ट कर सकते हैं, किस पे, वाटर मार्क में। अच्छा, एक होता है डायगोनल, एक होता है हॉरिजॉन्टल। डायगोनल में बिल्कुल सीधा लिखा हुआ आता है, हॉरिजॉन्टल में आपके पास टेढ़ा लिखा हुआ आता है, सही है। तो हॉरिजॉन्टल बेसिकली रॉ होती है ना, और डायगोनल इस तरह होता है, सही है। अब मैं देख बता देता हूँ आपको, डायगोनल करते हैं तो आपके पास देखें किस तरह आ रहा है, इस तरह आ रहा है। और इसी चीज को अगर आप हॉरिजॉन्टल करना चाहें तो सर वो आपके पास किस तरह आएगा भाई, इस तरह आएगा। तो ये बेसिकली आपको मैंने पेज बैकग्राउंड का इंप्लीमेंटेशन करके भी दिखा दिया। इसी तरह आपके, आपके पास मुख्तलिफ थीम्स हैं जो चाहे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरह पेज मार्जिन, मार्जिन में देखो नॉर्मल, नैरो, मॉडरेट, ये सारे आपके पास स्पेस है, टॉप लेफ्ट, सही है। अभी आपके पास नॉर्मल में हुआ हुआ है। मिसाल के तौर पे आप जब इसे मॉडरेट करोगे या नैरो करोगे तो देखना थोड़ा सा फर्क आएगा।
सही है, देखा आपने, थोड़ा सा फर्क आ गया, वो चीज नीचे चली गई। तो ये अलग अलग स्टाइल है, मैं कंट्रोल जेड करता हूँ वापस सही हो जाएगा, हो गया बिल्कुल, ठीक है भाई। इसी तरह ओरिएंटेशन में देखो दो चीजें होती हैं, एक होता है पोर्ट्रेट, एक होता है लैंडस्केप। अभी पोर्ट्रेट पे हुआ भाई, जैसी लैंडस्केप करूंगा देखो कितनी बड़ी स्पेस आ गई, और नीचे आपके पास यहाँ पे स्क्रॉल बार भी आ गया, सही है। लेकिन अब मैं इसको कंट्रोल जेड करके वापस सही कर देता हूँ। साइज में आएंगे, देखो अभी लेटर साइज पे हुआ हुआ है, सही है। Legal size A four, A three वगैरह जो चाहे आप इसको सेट कर सकते हैं। कॉलम्स, कोई भी पैराग्राफ लिखें उसको कॉलम्स में ब्रेक हो जाएगा, sections break, line number, hyphenation, ये सारी चीजें होती हैं। अब ये इन सारी चीजों को चलाने के लिए कोई ना कोई टेक्स्ट चाहिए, फिलहाल वो अभी हमारे पास है नहीं। तो ये सारी चीजें जो है बेसिकली page layout tab में आती हैं। तो उम्मीद है स्टूडेंट्स आपको लेक्चर जो है बहुत अच्छे से समझ आ चुका होगा। और अब जो है स्टूडेंट्स हम क्या करने वाले हैं, आपके साथ मिलके एमसीक्यू सॉल्व करने वाले हैं इस टॉपिक से रिलेटेड। अच्छा जी, अब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में फर्स्ट एमसीक्यू आपके पास लिखा हुआ है, which among following is correct extension of Word file. Word की जो फाइल होती है उसकी जो करेक्ट एक्सटेंशन है, एक्सटेंशन बेसिकली किसे कहा जाता है, जो फाइल के आगे नहीं लिखा हुआ होता है स्टूडेंट डॉट, जैसे कोई सॉन्ग की फाइल हो तो डॉट एम पी थ्री, मूवी की हो डॉट एम पी फोर, इस चीज को एक्सटेंशन कहते हैं। तो आपके पास एम एस वर्ड की जो एक्सटेंशन है वो कौन सी है, डॉक या डॉक्स, ये होती है बेसिकली आपके एम एस वर्ड की, याद रखिएगा। अगर आपसे कहा जाता है कि पावर पॉइंट की बताओ तो ये होती, अगर आपसे कहा जाता है एक्सेल की बताओ तो ये होती, ए होता, ठीक है। इसी तरह एमसीक्यू नंबर टू कह रहे हैं which of the following software is use for creating professional document. Professional document के लिए आप कौन सा सॉफ्टवेयर जो है वो इस्तेमाल करते हैं। प्रोफेशनल डॉक्यूमेंट का मतलब होता है जिसमें आपके पास जो है वो थीम्स वगैरह अप्लाई हो, सही है। तो बेसिकली वो आपके पास वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर होता है स्टूडेंट्स, क्या होता है, वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर। इसी तरह एमसीक्यू नंबर थ्री कह रहे हैं if you want to change the overall design of a Word document we should use. अगर आपने अपने वर्ड डॉक्यूमेंट का ओवरऑल डिजाइन चेंज करना है तो उसके लिए क्या करते हैं आप, ऑप्शन ए है थीम्स, ऑप्शन बी है page layout, ऑप्शन सी है वाटरमार्क, ऑप्शन डी है मार्जिन। तो बेटा इसका राइट ऑप्शन आपके पास है थीम्स। हम उसकी पूरी थीम को चेंज कर देते हैं। अगर हमें किसी भी डॉक्यूमेंट का ओवरऑल डिजाइन जब चेंज करना होता है ना, तो हम क्या करते हैं, उसकी थीम को चेंज कर देते हैं। इसी तरह MCQ number four, a dash is a set of colors, fonts and effects that determine the overall look of your document. तो देखो ये तो वही बात रिपीट हो रही है कि ऐसा कौन सा बेसिकली आपके पास page layout tab में ग्रुप होता है जिसमें कलर्स, फॉन्ट और इफेक्ट्स पे बात हो रही होती है। तो बेटा बिल्कुल सही, आपके पास वो थीम्स होते हैं।
MCQ number five, which of the following tab of Word ribbon contain page setup group? Page setup group जो है वो कहां पे मौजूद होता है, किस मेन्यू में होता है? Option page layout, option B insert, option C reference, option D review. तो बेटा पेज सेटअप ग्रुप जाहिर सी बात है, अभी हमने टॉपिक पढ़ा, वो page layout tab में मौजूद था। ठीक है स्टूडेंट्स, इसी तरह एमसीक्यू नंबर सिक्स में कह रहे हैं which of the following shortcut keys are used for pasting selected text और ऑब्जेक्ट। तो बेटा बेसिकली आपसे ये कह रहे हैं इसमें से कौन सी ऐसी शॉर्टकट की है जिसमें आप जो है वो सेलेक्ट करके सेलेक्टेड टेक्स्ट या किसी भी ऑब्जेक्ट को पेस्ट करते हैं, तो बेसिकली वो आपका कंट्रोल we होता है स्टूडेंट। पेस्ट करने के लिए आपके पास कंट्रोल we होता है स्टूडेंट्स। ठीक है, इसी तरह कह रहे हैं which of the following shortcut key are use for copying selected text. तो बेटा कॉपी का वर्ड आ गया ना, तो कॉपी के लिए हम हमेशा एमएस वर्ड में क्या करते हैं, कंट्रोल सी का इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह एमसीक्यू नंबर एट कह रहे हैं which of the following shortcut keys are used for moving selected text और ऑब्जेक्ट। अच्छा, अब सेलेक्टेड टेक्स्ट को मूव कराने के लिए, मतलब एक जगह से रिमूव करके दूसरी जगह आपको पेस्ट करना होता है, तो उसके लिए आप यूज करते हो बेटा कंट्रोल एक्स। क्या यूज करते हो? कंट्रोल एक्स यूज करते हो, ठीक है, कट पेस्ट के लिए। इसी तरह एमसीक्यू नंबर नाइन कह रहे हैं background colour on a document is not visible in. ऐसा कौन सा डॉक्यूमेंट होता है जिसमें बैकग्राउंड कलर विजिबल ना हो? ऑप्शन ए है web layout view, option B है प्रिंट प्रीव्यू, ऑप्शन सी है पेज, ऑप्शन डी है डॉक्यूमेंट। तो बेटा इसका राइट ऑप्शन आपके पास है print preview. Print preview is the right option. MCQ number ten, watermark option available in which group? Watermark available जो है वो कौन से ग्रुप में अवेलेबल है? Option A paragraph, option B page background group, option C arrange group, option D none of them. तो बेटा आपके पास पेज बैकग्राउंड ग्रुप में वाटरमार्क जो है वो मौजूद होता है, सही है। इसी तरह MCQ number eleven, the text which comes on top of every page is called. ऐसा कौन सा टेक्स्ट है जो आपके पास हर पेज के टॉप पे मौजूद होता है? Option A heading, option B top, option C footer, option D header. तो बेटा जो टॉप पर होता है ना हर पेज के, उस चीज को कहते हैं हम हेडर, और जो हर पेज के बॉटम पे होता है ना उसको कहते हैं फुटर। ठीक है, इस चीज को आपने याद रखना है। MCQ number twelve, the space left between the margin and the start of paragraph is called dash. तो बेटा आपसे इस एमसीक्यूज में क्या कह रहे हैं, आपसे ये कह रहे हैं स्टूडेंट कि ऐसा स्पेस जो मार्जिन को बेसिकली स्पेस दे। मिसाल के तौर पे ये पैराग्राफ है आपका, ये आपका पैराग्राफ है, आप चाह रहे हैं यहाँ से स्पेस देके इस पैराग्राफ यहाँ से शुरू हो जाए, तो इसके लिए बेसिकली हम इंडेंट का वर्ड यूज करते हैं। तो इसी चीज के लिए ऑप्शन आपके पास का राइट है इंडेंटेशन। उसके बाद कह रहे हैं एमसीक्यू नंबर थर्टीन, कह रहे हैं which one can be used as watermark in a Word document. What Word document में जब हम वाटरमार्क लगाते हैं तो उसमें हम क्या क्या चीजें यूज कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे ऑप्शन ए में लिखा हुआ है टेक्स्ट, ऑप्शन बी में लिखा हुआ है इमेज, ऑप्शन सी में both A and B, option D में नन। तो बेटा मैंने आपको अभी जब प्रैक्टिकली करके दिखाया था तो वाटरमार्क में आप टेक्स्ट और इमेज दोनों लगा सकते हो, तो इसीलिए इसका राइट ऑप्शन आपके पास होगा ए एंड बी, यानी ऑप्शन सी। इसी तरह कह रहे हैं the direction of rectangular page for view viewing and printing is called dash. अच्छा, रेक्टेंगुलर डायरेक्शन को कह रहे हैं, अगर किसी पेज को हम रेक्टेंगुलर बेसिकली वो करें, डायरेक्शन करें, तो ये किस चीज में शामिल होगी ये चीज? Orientation, direction, print layout, preview. तो बेटा इसका राइट ऑप्शन आपके पास है ओरिएंटेशन। अच्छा, अब हमारे पास कुछ शॉर्ट क्वेश्चन आंसर है, सही है। अच्छा, अब शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन आंसर में ना वही चीजें आपके पास रिपीट होंगी जो अभी हमने स्लाइड्स में पढ़ी हैं इससे पहले, ठीक है। तो जैसे देखें क्वेश्चन नंबर वन में लिखा हुआ why do we use theme groups in page layout tab. तो वही लिखा हुआ है theme groups is a set of colour, fonts and effects that determine the overall look of your document. Themes are great way to change the tone of your entire document quickly and easily. There are different themes available relevant to the type of document being composed. आप चाहें तो स्टूडेंट्स इसको जो है वो अपने पास नोट डाउन कर सकते हैं, और ये साथ में हमने स्क्रीनशॉट्स भी लगाए हुए हैं ताकि आपको पता चले कि थीम्स जो है वो आपके पास कहाँ पर मौजूद होगा page layout tab में, ठीक है। अच्छा, इसी तरह एक और क्वेश्चन है कि describe page layout tab of MS Word. तो page layout tab basically मैंने आपको बताया एमएस वर्ड में कहाँ मौजूद होता है, सही, और उसमें क्या-क्या चीजें मौजूद होती हैं। तो आप देख सकते हैं स्क्रीनशॉट हमने यहाँ पे लगाया कि ये लेआउट के मेन्यू में जाके लेआउट पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये आपके पास page layout tab open हो जाएगा, सही है। और ये भी हमने आपको बताया कि page layout tab hold all the option that allow you to arrange your document pages just the way you want them. You can set margin, apply themes, control of page orientation, size, paragraph indentation and lines, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपके पास कहाँ पे होती हैं स्टूडेंट्स? Page layout tab में मौजूद होती हैं। आप चाहें तो उसको अपने पास नोट डाउन भी कर सकते हो।
Question number three, how can we apply margin in a document? आप अपने डॉक्यूमेंट में मार्जिन को कैसे अप्लाई करते हैं? देखें राइट साइड में हमने स्क्रीनशॉट लगाया कि आप मार्जिन के ऑप्शन पे जाके अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग जो है कोई भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। जैसे यहाँ पे नॉर्मल सेलेक्ट हुआ हुआ है, नॉर्मल का मतलब है कि वन इंच टॉप से, वन इंच बॉटम से, वन इंच लेफ्ट से, वन इंच राइट से, सही है। अगर आप नैरो पे हैं तो ये पॉइंट फाइव पे, अगर आप मॉडरेट पे हैं तो अलग है, सही है। बल्कि आप इसको कस्टम मार्जिन भी कर सकते हैं। कस्टम मार्जिन का मतलब होता है आप अपनी मर्जी के हिसाब से इंच जो है वो सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है the following are the steps to be successfully change or apply margins to your document. Open the particular document, ठीक है, जो आपने डॉक्यूमेंट को करना है। Select the page layout tab on the ribbon, select margin, choose from predefined margin settings और select custom margins to choose your own size. इसी तरह क्वेश्चन नंबर फोर, कह रहे explain columns option in the page setup group, ठीक है, and how to add columns in document. तो बेटा मैंने आपको यही बताया, मिसाल के तौर पे आपने कोई पैराग्राफ लिखा, उस पैराग्राफ को आप स्प्लिट करना चाह रहे हो। स्प्लिट का मतलब होता है तोड़ना, सही है। वन में ऑलरेडी होगा, आप टू में करोगे वो दो में हो जाएगा, तीन में कर दोगे तीन कॉलम्स में हो जाएगा। तो इस चीज को बेसिकली हम स्प्लिट करने कहते हैं, बेसिकली कॉलम्स में होता है। और ये होता क्या है, पेज सेटअप में ही होता है, ये ये पेज सेटअप में ही ऑप्शन आपके पास होता है, ठीक है। इसी तरह question number five, describe the different types of breaks in MS Word. MS Word में आपके डिफरेंट टाइप के ब्रेक्स होते हैं। एक आपके पास पेज ब्रेक होता है, सही है, एक आपके पास कॉलम ब्रेक होता है, एक आपके पास टेक्स्ट रैपिंग होता है। तो ये सारे डिफरेंट ब्रेक्स हैं आपके पास। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, there are two major major types की दो हैं, एक है पेज ब्रेक और एक है सेक्शन ब्रेक। पेज ब्रेक में आपके पास क्या क्या आता है कि आप when we click on the page the text and pictures after the cursor are move to its next page, आप नेक्स्ट पेज पे चले आओगे। कॉलम में क्या होता है, the text and pictures that after the cursor are moved into a new column, new column में चले आएगा भैया, सही है। इसी तरह टेक्स्ट रैपिंग भी आपके पास किसमें आता है, पेज ब्रेक में। और अगर सेक्शन ब्रेक की बात करें तो भाई वो तो नेक्स्ट पेज की कहानी होती है ना, या नेक्स्ट पेज में या आपके पास कोई कंटिन्यूअस जो है वो आपके पास सेक्शंस मौजूद होंगे, ठीक है। इसके अलावा इवन पेज और ऑड पेज भी इसी में शामिल होता है आपके पास। एक और सवाल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, why do we use watermark in our document, give some example. Watermark क्यों जरूरी है? वाटरमार्क क्यों जरूरी होता है स्टूडेंट्स? आगे अपने डॉक्यूमेंट को अपने नाम से पब्लिश कर सको, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, a watermark is faded background image and that display behind the text in a document. Behind the page का मतलब बैकग्राउंड पे भाई आपने जो करना है। You can use them to indicate document state, confidential and draft, add a subtitle, company logo, or even for a bit of artistic flair. Here how to add and manipulate watermark to your Word document, ठीक है। तो ये सारी चीजें बच्चों आपके पास जो है वो किसमें शामिल होती हैं, वाटरमार्क में होती हैं, सही है। अच्छा, इसका आंसर मैं आपको यहाँ तक बता रहा हूँ, जहाँ मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ तक रखिएगा, वर्ड डॉक्यूमेंट तक आप ये आंसर जो है वो नोट डाउन कर लीजिएगा अपने पास, ठीक है स्टूडेंट।
अच्छा, सबटाइटल की स्पेलिंग यहाँ पे आप बिल्कुल सही कर लीजिएगा। ये आपका क्वेश्चन है बिल्कुल कंप्लीट हो गया। इसी तरह क्वेश्चन नंबर सेवन में कह रहे हैं differentiate between bring forward and send backward option. Arrange group, और देखिए अगर आपसे कोई पूछता है ना कि अरेंज ग्रुप और पैराग्राफ ग्रुप में क्या फर्क है, तो याद रखिएगा पैराग्राफ ग्रुप में आपके पास सिर्फ टेक्स्ट से रिलेटेड चीजें होती हैं, जबकि अरेंज ग्रुप में आपके पास टेक्स्ट के साथ साथ ग्राफिकल एलिमेंट्स भी होते हैं। अगर मैं आपको दिखा सकूं स्टूडेंट्स तो आपके पास जो है वो यहाँ पे आ, मैंने स्क्रीनशॉट्स लगाए हैं, let me show you, ये देखें ये तो स्टूडेंट आप देख सकते हैं आपके पास मुख्तलिफ यहाँ पे इमेज है वन टू थ्री फोर, लेकिन आप इसको ब्रिंग फॉरवर्ड और सेंड बैकवर्ड कर सकते हैं with the help of arrange group, ठीक है। तो ये चीज होती है इसमें। अच्छा, तो यही चीज लिखी हुई है, take the object at the back and put it in front, the first object in line. इसी तरह सेंड बैकवर्ड में क्या होता है, take the object that is first in line and put it behind the other object. सही है, तो फ्रंट और बिहाइंड का सीन है इसमें, ब्रिंग फॉरवर्ड और सेंड बैकवर्ड में। सेंड बैकवर्ड लॉन्ग क्वेश्चन आपके पास आ सकता है पेज सेटअप ग्रुप के बारे में, सही है। पीछे मैं आपको ये सारी चीजें अगेन बता चुका हूँ, ठीक है, कि what do we do in page setup group of MS Word. तो लॉन्ग क्वेश्चन में जब आपके पास आएगा तो आपने पैराग्राफ लिखना है और ये कंप्लीट इसकी डिटेल लिखनी है जो मैंने आपको स्लाइड में समझाई थी कि मार्जिन से क्या होता है, मार्जिन की शॉर्टकट की क्या है, ओरिएंटेशन क्या होता है जिसमें आपके पास बेसिकली पोर्ट्रेट और लैंडस्केप दो चीजें आती हैं, सही है। ये इसकी शॉर्टकट की है। साइज में आपके मुख्तलिफ साइज होते हैं according to the requirement, A four, A three, legal size, ठीक है, और ये इसकी शॉर्टकट की है, सही। इसी तरह कॉलम्स ब्रेक करना है, स्प्लिट का वर्ड यूज हो रहा था यहाँ पे, ब्रेक्स का मतलब सेक्शन ब्रेक भी होता है, ठीक है। क्या लाइन नंबर, आप सीरियल नंबर ऐड कर सकते हो अपने डॉक्यूमेंट में। हाइफन, हाइफनेशन के लिए मैंने आपको बताया था कि हाइफनेशन का मतलब ये होता है अगर कोई वर्ड एक लाइन में पूरा नहीं आ रहा, अगर आपने उस पैराग्राफ को हाइफन कर दिया तो वो वर्ड नेक्स्ट लाइन में चले आएगा डैश लगाकर, ठीक है। इसी तरह पेज बैकग्राउंड ग्रुप मैंने आपको बताया, पेज बैकग्राउंड ग्रुप में तीन चीजें आपके पास होती हैं, वाटरमार्क, पेज कलर और पेज बॉर्डर, ठीक है। और ये इसकी शॉर्टकट कीज और डिस्क्रिप्शन जो है वो यहाँ पे मौजूद है स्टूडेंट्स, ठीक है। आप चाहें तो इसको अपने पास नोट डाउन कर लेगा। फिर पैराग्राफ ग्रुप, पैराग्राफ ग्रुप में आपके पास क्या होता है, इंडेंट और स्पेस दो चीजें आती हैं, ठीक है। इसी तरह अरेंज ग्रुप में आपके पास आता है position, wrap text, bring forward, send backward, ये सारी चीजें आपके पास किसमें आती है, अरेंज ग्रुप में आती हैं, जिसमें आपके पास ग्राफिकल एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है। ग्राफिकल एलिमेंट्स होंगे तभी आपके पास ये सारे ऑप्शन जो है वो ऑन होंगे, ये बात याद रखिएगा। सो स्टूडेंट्स उम्मीद करते हैं आपको ये लेक्चर आज का हमारा पसंद आ गया होगा। सो अल्लाह हाफिज टू एवरीवन, टेक केयर।